नमस्ते फ्रेंड, मैं सविता अग्रवाल Cooking With Savita में आप सभी का स्वागत करती हूँ। आज मैं आप सभी के लिए कच्चे आम कैरी की चीनी और गुड़ वाली एक से दो महीने के लिए स्टोर करने वाली चटनी किस तरह बनाते हैं यह बताने वाली हूँ। तो आइए देखते हैं कच्चे आम कैरी की चीनी और गुड़ वाली चटनी बनाने के लिए हमें किन किन चीज़ों की आवश्यकता है यह देखते हैं। कच्चे आम कैरी की चीनी और गुड़ वाली चटनी बनाने के लिए हमें इन इन चीज़ों की आवश्यकता है। एक कप बारीक किसा हुआ कच्चा आम कैरी। कच्चे आम कैरी को किस तरह किस कर स्टोर करते हैं यह मैं पहले वीडियो में बता चुकी हूँ। दो बड़े चम्मच घी, स्वादानुसार नमक, स्वादानुसार चीनी और स्वादानुसार गुड़। तो आइए देखते हैं कच्चे आम कैरी की चीनी और गुड़ वाली चटनी किस तरह बनाते हैं यह देखते हैं। सबसे पहले गैस पर धीमी आंच पर एक कढ़ाई रख दीजिए। कढ़ाई को थोड़ा गर्म होने दीजिए। जैसे ही कढ़ाई गर्म हो जाए तब इस गर्म कढ़ाई में घी डाल दीजिए और घी को थोड़ा गर्म होने दीजिए। जैसे ही कढ़ाई में डाला हुआ घी गर्म हो जाए तब इस गर्म घी में किसी हुई कच्चे आम कैरी को डालकर कच्चे आम कैरी को घी के साथ पाँच से दस मिनट के लिए धीमी आंच पर घी में से और कच्चे आम में से खुशबू निकलने तक अच्छे से भून लीजिए। अगर आपने मेरे Cooking With Savita इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए और पास ही में दिए हुए बेल आइकन को प्रेस कीजिए, जिससे मेरी नई वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहेगी। तो देखिए, इस तरह घी में डाला हुआ कच्चे आम कैरी अच्छे से भून कर तैयार हो चुकी है। कच्चे आम कैरी में से खुशबू आने लगी है। अब इस तरह भुने हुए कच्चे आम कैरी में स्वादानुसार नमक डालकर नमक को कच्चे आम कैरी के साथ अच्छे से भून लीजिए। कच्चे आम कैरी में डाला हुआ नमक अच्छे से कच्चे आम कैरी में मिक्स हो जाए तब इस कच्चे आम कैरी में स्वादानुसार चीनी और गुड़ डालकर चीनी और गुड़ को कच्चे आम कैरी के साथ मेल्ट होने तक अच्छे से कच्चे आम कैरी को चीनी और गुड़ के साथ भून लीजिए। कच्चे आम कैरी की चीनी और गुड़ वाली चटनी के इस रेसिपी के वीडियो को आप अपने फैमिली और फ्रेंड्स के साथ फेसबुक और व्हाट्सएप पर ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर कीजिए, जिससे मेरे इस चैनल को आगे बढ़ाने में आपका सपोर्ट मिलेगा। तो देखिए, इस तरह कच्चे आम कैरी की चीनी और गुड़ वाली चटनी बनकर तैयार हो चुकी है। अब गैस की आंच बंद कर दीजिए। अब बनाए हुए इस चटनी को एक बाउल में निकाल दीजिए। बनाए हुए इस चटनी का इस्तेमाल पराठे के साथ, पूरी के साथ, चावल के साथ खाने के लिए कच्चे आम कैरी की चीनी और गुड़ वाली चटनी का इस्तेमाल कर सकते हो।
इस तरह बनाए हुए कच्चे आम कैरी की चीनी और गुड़ वाली इस चटनी को एक एयर टाइट डिब्बे में भरकर डब्बे का ढक्कन अच्छे से टाइट बंद कर कर फ्रिज में एक से दो महीने के लिए स्टोर कर कर रख सकते हो। कच्चे आम कैरी की चीनी और गुड़ वाली चटनी के इस रेसिपी को आप ज़रूर ट्राई कीजिए और इस रेसिपी के बारे में अपना अनुभव नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर शेयर कीजिए और मेरी दूसरी वीडियोस को भी ज़रूर देख लीजिए। तो मिलते हैं अगली एक और नई रेसिपी के साथ। कच्चे आम कैरी की चीनी और गुड़ वाली चटनी बनाने के इस रेसिपी के वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद। Thank you.